नमस्कार, सबसे बड़ा सवाल देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। Madhya Pradesh, Rajasthan, Chhattisgarh, Telangana और Mizoram में हुए विधानसभा चुनाव 2023 के नतीजे 3 दिसंबर को आएंगे। उससे पहले अलग-अलग एजेंसियों के exit poll के नतीजे जारी हो गए हैं, जिसमें अधिकतर एजेंसियों के सर्वे में बीजेपी की जीत और कांग्रेस पार्टी की हार नजर आ रही है। और इस हार को देखकर कांग्रेस पार्टी में खलबली मच गई है। राहुल गांधी पर सवाल खड़े हो रहे हैं, क्योंकि राहुल गांधी तो जीत का दावा कर रहे थे, पर आखिर कौन सी ऐसी गलती हुई जिससे कांग्रेस पार्टी का नामो निशान मिटता नजर आ रहा है। मोदी शाह ने कैसे राहुल गांधी की हेकड़ी निकाल दी, आज इसी पे चर्चा करेंगे। मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
Exit poll में तो बीजेपी के लिए गुड न्यूज है, राहुल गांधी से कौन सी बड़ी गलती हो गई?
देखिए, राहुल गांधी की जो सबसे बड़ी गलती है वो जनता के नब्ज को ही नहीं पहचान पाते।
जी।
आप कैंपेन आपने हर जगह किया, लेकिन कांग्रेस पार्टी का पूरा कैंपेन जो दिल्ली से नियंत्रित था, राहुल गांधी, प्रियंका वाड्रा और जो बाकी कोई लोग तो गए नहीं। आपने क्या किया? राहुल गांधी जहां गए वहां वो देश के बारे में बातचीत करने लग गए। Rajasthan गए तो देश के बारे में बात किया, Madhya Pradesh गए देश के बारे में बात किया, Chhattisgarh गए देश के बारे में बात किया। वो भाषण में बोल रहे हैं 2024 में हमारी सरकार आएगी तो ये करेंगे। कांग्रेसी माथा पीट रहे थे कि आप अपना कैंपेन करने आए हो 2024 का या फिर आप इधर जिताने आए हो। वो तो कांग्रेस पार्टी की इज्जत बच गई क्योंकि तीन धुरंधर खिलाड़ी कांग्रेस पार्टी की तरफ से बैटिंग कर रहे थे।
जी,
Rajasthan में गहलोत, गहलोत ने साबित कर दिया कि वो अकेले कैंपेन लीड कर सकते हैं। कमलनाथ ने Madhya Pradesh का मोर्चा संभाला और बघेल साहब, और तीनों जगह इलेक्शन फंसा हुआ नजर आ रहा है।
लेकिन इसके पीछे की वजह क्या है? राहुल गांधी तो जहां-जहां चुनाव प्रचार करने गए उन्होंने एक ही मुद्दा उठाया, अडानी अडानी, मोदी पे हमला बोला। क्या ये चूक हुई है?
ये बहुत बड़ी चूक है। यही मैं कह रहा हूं कि जो मुद्दे इनको 2024 में उठाने हैं, आप पंचायत के इलेक्शन में उठाएंगे, म्युनिसिपैलिटी के इलेक्शन में उठाएंगे, आप असेंबली में उठाएंगे। जब किसी लीडर को यह मालूम ही ना हो कि लोकल मुद्दे असेंबली में कैसे उठाया जाए, वो प्रचार क्या करेगा? वो प्रचार क्या करेगा?
Telangana में कांग्रेस पार्टी नहीं, डीके शिवकुमार कर्नाटक से रिसोर्सेज, कर्नाटक से सारा कुछ, सब कुछ जो है वो मदद, और वहां क्रिश्चियन कम्युनिटी चर्च का एक अहम रोल, मुस्लिम ऑर्गेनाइजेशंस का अलग अहम रोल। तो ये सारी चीजें राहुल गांधी से ने क्या किया? राहुल गांधी ने अपने आप को वहां एक्सपोज किया। राहुल गांधी को ये लग गया कि वो बड़ी आसानी से चुनाव जीत रहे हैं। ये उनको बताया गया and he took it very seriously कि भाई अब तो Rajasthan भी जीत रहे हैं, ये फ्री कर दिया, वो फ्री कर दिया, ये योजना वो योजना, कमलनाथ आराम से जीत रहे हैं, वहां पे सर्वे रिपोर्ट्स आ रहे थे, Rajasthan में भी कांग्रेस जीत रही थी। तो ये he took the victory taken for granted. और यहीं पे प्रधानमंत्री मोदी ने खेल किया और अमित शाह ने खेल किया। आप हवा हवाई कैंपेन करते रहे, प्रधानमंत्री ने क्या किया?
जी।
प्रधानमंत्री ने अपने आप को आगे कर दिया। Madhya Pradesh में आप टारगेट करने की पूरी तैयारी कर चुके थे, किसको? शिवराज सिंह चौहान को। शिवराज सिंह को सीन से हटा दिया। आपके टारगेट में कौन थी? वसुंधरा राजे सिंधिया, उसको भी टारगेट से हटा दिया। पार्टी वहां पे टूट फूट कर रही थी, लेकिन इस तरीके से नहीं जैसा कि कांग्रेस पार्टी के अंदर हो रहा था। और प्रधानमंत्री मोदी ने क्या खेल खेल दिया? Rajasthan में अगर आप देखें तो Rajasthan में इन्होंने कांग्रेस के काडर्स को ही आपस में लड़ा दिया और जो exit poll के रिजल्ट्स आ रहे हैं वो हालत इसलिए खराब है क्योंकि अब मालूम चल रहा है कि गुजरों के बीच ये जो प्रधानमंत्री मोदी ने राजेश पायलट, सचिन पायलट के पिता के बारे में बताया कि गुजरों का बड़ा अपमान किया कांग्रेस पार्टी ने। पिछली बार कांग्रेस पार्टी जीती थी क्योंकि गुजर वोट जो है सचिन पायलट को मुख्यमंत्री बनाया जाएगा, एक गुजर मुख्यमंत्री बनेगा, इस वजह से पूरा का पूरा गुजर वोटर जो है वो कांग्रेस पार्टी के साथ था। अब प्रधानमंत्री ने ऐसा काम कर दिया। अब मैं देख रहा था कुछ रिपोर्ट जो exit poll के जो आ रहे थे वहां 50-50% हो गया। क्यों हुआ? क्योंकि जहां जहां सचिन पायलट के लोग थे, जिन जिन जगहों पे सचिन पायलट का उम्मीदवार था, वहां गुजरों ने तो कांग्रेस पार्टी को वोट किया, लेकिन जहां गहलोत साहब के उम्मीदवार थे वहां गुजरों ने भारतीय जनता पार्टी को वोट कर दिया। अब आप जाकर के अडानी अडानी करोगे,
वैसे राहुल गांधी की भविष्यवाणी सही साबित हो रही थी, कह रहे थे कि Rajasthan से हमारी सरकार जा रही है।
अब, अब, अब उनके <laughs> ये तो, ये तो गड़बड़ वो करते रहते हैं, भाषण में जो है वो कुछ से कुछ बोलते रहते हैं। खैर, मेजर पॉइंट क्या है, कांग्रेस पार्टी इन नुएंसेस को समझ नहीं सकी।
इनको लगा कि जो फॉर्मूला हमने अपनाया, ओल्ड पेंशन तो फ्री बिजली तो फ्री पानी तो फ्री बस बस राइड, महिलाओं को ये फ्री वो फ्री, अनएम्प्लॉयमेंट अनएम्प्लॉयड लोगों को स्टेपन देंगे, ये करेंगे, उससे ये कोई जीत का फॉर्मूला निकल गया है। और इसी में वो ओझल हो गए, Rajasthan हाथ से निकल गया। Madhya Pradesh में अमित शाह और प्रधानमंत्री मोदी ने क्या किया, ये काम कोई दूसरी पार्टी कर ही नहीं सकती।
हम्म।
मंत्रियों को भेज दिया मैदान में उतार के। कैन यू इमेजिन, कोई दूसरी पार्टी होती केंद्र में, वहां अपने केंद्रीय मंत्री को, कैबिनेट मिनिस्टर को, तोमर साहब जैसे सीनियर लोगों को आप एमएलए का चुनाव लड़वा देंगे? राष्ट्रीय स्तर के लीडर विजय वर्गीस को आप एमएलए का चुनाव लड़वा देंगे? इन लोगों को रिजर्वेशन था, अपने क्लोज सर्किल में ये कहते थे कि भाई मेरा तो चुनाव लड़ने का मन नहीं है, लेकिन सब कुछ स्टेक पे लगा दिया, कोई विद्रोह नहीं हुआ, कोई मीडिया में आकर के ये नहीं कहा। सब लोगों ने क्या कहा, जो संगठन की इच्छा।
जी।
शिवराज सिंह चौहान को पता नहीं प्रधानमंत्री मोदी ने क्या मंत्र दिया, उनको वहां से हटा दिया गया कि भाई आप मुख्यमंत्री का चेहरा नहीं होंगे। इसके बावजूद डबल ट्रिपल एनर्जी से ये कैंपेन करते रहे। और प्रधानमंत्री के कैंपेन का वो तरीका, अमित शाह, जेपी नड्डा, आप ये देखिए कि कांग्रेस पार्टी की आज जो ये हालत है कि Rajasthan और Madhya Pradesh, जहां कांग्रेस पार्टी तीन महीने पहले बड़ी आसानी से जीत रही थी, वह हाथ से स्लिप हुआ, वो सिर्फ और सिर्फ प्रधानमंत्री मोदी की स्ट्रेटजी और अमित शाह का संगठन के ऊपर पूरी तरीके से कमांड एंड कंट्रोल और लोगों के द्वारा वहां जो काम किया गया। इलेक्शन सिर्फ भाषण से नहीं जीते जाते, इलेक्शंस सिर्फ नैरेटिव क्रिएट करके नहीं जीते जाते। इलेक्शन जीतने के लिए कई सारे काम करने होते हैं, उसमें सबसे अहम है कि आप अपने संगठन को पूरी तरीके से मोबिलाइज करें। Rajasthan और Madhya Pradesh से ये खबरें आ रही थी, ये कांग्रेसी पत्रकार सभी बता रहे थे कि कांग्रेस के लोग पोलिंग बूथ पे नजर नहीं आ रहे हैं। ये क्या हो गया, तब आप कैसे जीतोगे? तो जो कांग्रेस पार्टी की वीकनेसेस थी
जी।
उसको प्रधानमंत्री मोदी और अमित शाह ने बड़े अच्छे तरीके से एक्सप्लॉइट किया।
तीन महीने पहले कांग्रेस पार्टी यहाँ पे थी, आसानी से तीन और चार राज्य जीत रही थी, वहाँ से घटते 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 आपके हाथ से, आपकी उसको कहते कि जीत के मुँह से आपका जो निवाला जो है कांग्रेस पार्टी का, वो अमित शाह और प्रधानमंत्री मोदी ने छीन लिया है। वैसे ये exit poll है, तीन तारीख को पूरी कहानी सामने आएगी और अगर भारतीय जनता पार्टी ये जीत जाती है, 2024 का चुनाव कांग्रेस पार्टी के लिए तीन तारीख को ही ओवर हो जाएगा।
बिल्कुल, बहुत बहुत धन्यवाद सर।
धन्यवाद।
तो exit poll के नतीजों ने कांग्रेस पार्टी को चौंका दिया है, बड़ा झटका कांग्रेस पार्टी को लगा है। राहुल गांधी की परिपक्वता पर एक बार फिर से सवाल खड़े हो रहे हैं और बीजेपी की रणनीति काम आती नजर आ रही है। exit poll पर आप अपनी राय कमेंट कर लिखें। देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।
हमारे व्रत, हमारी परीक्षा, लक्ष्य तक पहुँचने की हमारी संयमित प्रतीक्षा। हमारे छठ से और हमारे हट से पूरी दुनिया वाकिफ है। हमें विकल्प पर नहीं, अपने दृढ़ संकल्प पर अटूट विश्वास है, क्योंकि हार हम मानेंगे नहीं और विपरीत परिस्थितियों पर प्रहार हम छोड़ेंगे नहीं, जब तक हमारी जीत सुनिश्चित नहीं हो जाती, क्योंकि हम बिहार से हैं। Capital TV पर मैं अमित प्रकाश लेकर आ रहा हूँ बिहार पर एक ब्रांड न्यू स्पेशल शो, हम बिहार से हैं।